Hello students, welcome to acc class videos. आज की इस video में मैं आपको सिचुएशन वेकेंट और सिचुएशन वांटेड एडवर्टाइजमेंट लिखने के बारे में बताऊंगा कि आप कैसे लिख सकते हैं और एक ही फॉर्मेट से जो है आप कैसे इसको आसानी से लिख पाएंगे, इसके बारे में हम इसमें बात करेंगे। तो सिचुएशन वेकेंट की सबसे पहले बात करते हैं। This advertisement is written by an employer who is looking for the services of a person in his organization. Situation vacant advertisement जो है दोस्तों, किसी एम्प्लॉयर के द्वारा, किसी मालिक के द्वारा, किसी फर्म के द्वारा जो है ये दिया जाता है, जो किसी पर्सन को अपनी कंपनी में किसी पोस्ट पर हायर करना चाहती है उसके लिए। आइए इसका क्वेश्चन और एग्जाम्पल देखते हैं कि हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। सबसे पहले मेन पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। तो हमें सबसे पहले अपने स्पेसिफाई करना होता है कि पोस्ट कौन सी है और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है। उसके बाद qualities of the person required, जो पर्सन हम हायर करना चाहते हैं उसमें क्वालिटीज़ क्या क्या होनी चाहिए, उसको क्या क्या आना चाहिए। अपनी कंपनी का नाम ये ऑप्शनल है, दे सकते हैं, छोड़ सकते हैं। जिस पर्सन को हमें हायर करना है उसका एज और उसका सेक्स वगैरह जो है वो देना होता है। ये स्किल कितना होगा, पर्क कितना होगा, इसके बारे में हम बताएंगे। मोड ऑफ अप्लाइंग किस तरह से वो अप्लाई कर सकता है और कॉन्टैक्ट एड्रेस और फ़ोन नंबर वगैरह हम कंपनी का उसमें देते हैं। क्वेश्चन देखते हैं हम। पहला क्वेश्चन है, you are general manager of Rocks Software Solutions Agra Cantt Agra, you need a software engineer for your organization. आप जो है जनरल मैनेजर हैं रॉक्स सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस के, जो कि आगरा में बेस्ड है, और आपको जो है एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की ज़रूरत है। इसके लिए आपको एडवर्टाइजमेंट जो है वो क्लासिफाइड कॉलम के लिए लिखना है। आइए देखते हैं इसको हम कैसे लिखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ हेडिंग डालते हैं सिचुएशन वेकेंट, और हमेशा आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट होगा जो कि सिचुएशन वेकेंट का है तो आप ऐसे शुरू कीजिए, यहाँ वांटेड से फॉर्मेट हो जाएगा ये वांटेड, और उसके बाद पोस्ट लिख दीजिए वांटेड सॉफ्टवेयर इंजीनियर। मान लीजिए स्कूल टीचर है तो लिख दीजिए वांटेड स्कूल टीचर, अगर रिसेप्शनिस्ट है तो लिख दीजिए वांटेड रिसेप्शनिस्ट, और किसके लिए तो नाम आ जाएगा फॉर और उस संस्था का नाम आ जाएगा, जैसे कॉलेज है, स्कूल है, ऑफिस है तो उसका नाम आ जाएगा। जैसे यहाँ पर आया है वो Rock Software Solutions, leading name in computers, ठीक है। और कंप्यूटर्स की जगह मान लीजिए छोड़ भी सकते हैं लिख करके, या फिर आप यहाँ छोड़ दीजिए या फिर लिख दीजिए जो भी नाम है उसका कि लीडिंग नेम इन एजुकेशन या इस तरह से। Candidate should possess a masters degree, candidate को जो है मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, क्योंकि सॉफ्टवेयर इंजीनियर हमें चाहिए, इसलिए हमने कहा है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग में।
And at least three years experience. तो हमें रिलेवेंट में चाहिए, अगर हम यहाँ पे हम लिख देते हैं कि candidate should possess a masters degree in relevant field, तो ये भी चल जाता है, इसकी जगह आप रिलेवेंट फील्ड जो है लिख सकते हैं। इसके अलावा कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये चीज़ हम जरूर डालेंगे। With a known computer concern, ठीक है, जो अच्छे तरह से कंप्यूटर जानता हो। रेमुनरेशन यानी कि सैलरी कह सकते हैं, नो कंस्ट्रेंट, ठीक है, रेमुनरेशन कोई बाधा नहीं है, अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से आपको सैलरी जो है मिलेगी। For suitable candidate. Apply with details, detailed resume within the ten days to general manager, ठीक है, अपनी रिज्यूम के साथ जो है दस दिन के भीतर जो है जनरल मैनेजर को आप अप्लाई कर दीजिए। और नाम दे रखा है Rocks software solutions Agra cantt Agra, ठीक है। इसका एक, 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 एक एग्जाम्पल हम और देख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे क्वेश्चन है, यू आर उत्तरक और Umesh, a visually challenged person running a telephone booth central market Delhi, give a suitable advertisement to not more than fifty words for telephone operator in situation vacant column. तो आप एक टेलीफोन ऑपरेटर बूथ चला रहे हैं और आपको जो है एक जो है पर्सन चाहिए जिसके लिए आपको एडवर्टाइजमेंट देना है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले आप जो है हेडिंग डालेंगे सिचुएशन वेकेंट और शुरू करेंगे वांटेड से, जो पोस्ट होती है वो डाल देंगे, जैसे wanted operator for a telephone booth, किसके लिए चाहिए, कंपनी का या नाम आ जाता है। Run by a visually challenged man, ये लाइन आप छोड़ सकते हैं, किसी और का रहेगा तो लिखने की जरूरत नहीं रहेगी। कहाँ पर है वो बताना है जगह, in the central market Delhi, Delhi के सेंट्रल मार्केट में। तो person must be fluent in Hindi and English, उस पर्सन को जो है अच्छी हिंदी और इंग्लिश आनी चाहिए, ठीक है। इसमें वर्क टाइमिंग दे रखा है twelve P M to nine P M, ये वर्क टाइमिंग है Monday to Saturday. Remuneration no constraint, remuneration जो है कोई कंस्ट्रेंट नहीं है फॉर सुटेबल कैंडिडेट्स। अगर सुटेबल कैंडिडेट है तो उसको रेमुनरेशन की जगह हम सैलरी भी ले सकते हैं, salary according to pay scale भी यहाँ पर लिखा जा सकता है। इसके अलावा कॉन्टैक्ट दे रहा है, कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है और किस टाइम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं ये भी दे रखा है। इसके बाद इसको आप बॉक्स में पहले से मैंने बंद कर रखा है, आप इसे बॉक्स में जो है ज़रूर बंद कर दीजिएगा, ये एक फॉर्मेट का आपका पार्ट है। इसके अलावा ये दो क्वेश्चन हैं, आपको खुद से जो है इसको ट्राई कर सकते हैं लिखने के लिए, और अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे जो है कमेंट करके बताइए, मैं आपको जो है सॉल्यूशन देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। इसके अलावा बाकी सारे एडवर्टाइजमेंट्स भी जो है मैंने दिए हुए हैं, आप लिंक में जा कर के, डिस्क्रिप्शन में जा कर के लिंक जो है आप चेक कर सकते हैं, सारे एडवर्टाइजमेंट आपको सबके फॉर्मेट मिल जाएंगे। आइए अब हम देखते हैं सिचुएशन वांटेड का advertisement. This is written by a job seeker, जो व्यक्ति जॉब ढूंढता है, अपनी सर्विसेज देने के लिए तैयार है, वो इस एडवर्टाइजमेंट को देता है। नॉर्मली प्रोफेशनल्स होते हैं, जैसे डॉक्टर्स हैं, टीचर्स हैं, ट्यूटर्स हैं, ये एडवर्टाइजमेंट देते हैं, टूरिस्ट गाइड होते हैं, इस तरह के लोग जो है अपने एडवर्टाइजमेंट जो है सिचुएशन वांटेड में देते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन है, उसके एग्जाम के हिसाब से हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन है, you have retired from a bank after thirty years of services. आप एक बैंक से रिटायर हुए हैं तीस साल की सर्विस देने के बाद और लुकिंग फॉर अ जॉब, आप एक जॉब ढूंढ रहे हैं।
Draft an advertisement in about fifty words, ठीक है। तो पचास वर्ड में आपको जो है एडवर्टाइजमेंट जो है ये देना है, बाकी सारी डिटेल आपको जो है यहाँ पर इसमें लिखनी है। तो देखते हैं हम इसे कैसे लिखेंगे। सबसे पहले हम हेडिंग डालते हैं सिचुएशन वांटेड, और यहाँ हमेशा वांटेड में शुरू करेंगे सर्विसेज से। सर्विसेज अवेलेबल बीच में जो है वो हम लिख देते हैं यहाँ पे, जैसे services of a retired bank official is available as a senior accountant, ठीक है, कि आप सर्विसेज ले सकते हैं एक रिटायर्ड बैंक ऑफिशियल की एज ए सीनियर अकाउंटेंट, ठीक है। यही लाइन रहेगी, बस इसमें यहाँ पर जो है नाम चेंज कर दिया जाएगा, जो पोस्ट वगैरह होगी उसके हिसाब से, बाकी सब कुछ सेम रहता है। Have a masters degree in commerce, अपनी क्वालिफिकेशन बता रहे हैं कि मास्टर्स डिग्री है कॉमर्स में and thirty years experience of working in a nationalised bank, और तीस साल जो है एक नेशनल बैंक में काम करने का एक्सपीरियंस भी है। Job profile can include managing and maintaining log books, जो जॉब प्रोफाइल होगी उसमें जो है मैनेज कर सकते हैं और मेंटेन कर सकते हैं लॉग बुक को एंड अकाउंट बैलेंस, ये सारे जो अकाउंट से काम वो कर सकते हैं। इंटरेस्टेड पार्टी जो होगी वो कॉन्टैक्ट करें, contact Sunil for bank enclave Delhi, और ये अपना हमने एड्रेस दे दिया है। इसके बाद जो है लास्ट में हम इसको बॉक्स में बंद कर सकते हैं। हमें ये बंद करना हमारे लिए फॉर्मेट का पार्ट होता है, इस तरह से हम इसको जो है लास्ट में बंद कर देंगे अच्छे से। आइए एक एग्जाम्पल और देखते हैं हम कि कैसे जो है हम सिचुएशन वांटेड लिखते हैं। क्वेश्चन है यू आर करण और Karuna of one one four Mall Road Delhi, ये आपका एड्रेस दिया है। You are a civil engineer and have recently return from UAE, आप सिविल इंजीनियर हैं और अभी फिलहाल में जो है यूएई से वापस आए हैं। You are looking for a suitable job in India, और आप इंडिया में जॉब की तलाश कर रहे हैं, और आप जो है अपनी डिटेल दीजिए और एक जॉब के लिए जो है एडवर्टाइजमेंट लिखिए। तो इसमें भी हम वैसे ही शुरू करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे सिचुएशन वांटेड, और यहाँ लिखेंगे, यहाँ मैंने चेंज कर दिया है कि अ क्वालिफाइड सिविल इंजीनियर, इस तरह से कर सकते हैं, या services of a civil engineer जो है कैन बी सॉर्ट, ऐसे लिख सकते हैं। इसके हिसाब से देखते हैं, qualified civil engineer recently return from UAE seeks a suitable job in India. एक सिविल इंजीनियर है जो यूएई से रिटर्न आया है, उसके लिए जो है सूटेबल जॉब इंडिया में वो देख रहा है। Done civil engineering from Jamia Millia University, और इसने जो है जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी से जो सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई करी है। Fifteen years experience of working in the construction field, और कंस्ट्रक्शन फील्ड में जो है पंद्रह साल काम करने का उसका एक्सपीरियंस है। In reputed firms in India and UAE, उसने इंडिया और यूएई दोनों जगह के फर्मों में काम किया हुआ है। एक्सपेक्टेड रेम्यूनरेशन नेगोशिएबल, जो सैलरी रेम्यूनरेशन का मतलब होता है सैलरी, तो वो नेगोशिएबल है, उसमें जो है बातचीत करके सेटल कर सकते हैं। और कॉन्टैक्ट करने के लिए अपना नाम और एड्रेस यहाँ पे दिया है। लास्ट में इसको हम बॉक्स में बदलेंगे। तो इस तरह से आप कोई भी जो है सिचुएशन वांटेड का एडवर्टाइजमेंट आता है तो इस फॉर्मेट के हिसाब से लिख सकते हैं। Thanks for watching this video. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है वीडियो को लाइक भी कर दीजिए।
We live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live.